एक छोटे से शहर में एक छोटी सी लड़की रहती थी। लड़की का नाम सोनम था। सोनम को हर दिन नए नए स्टंट्स सीखना और अपने स्केटबोर्ड से रोमांचकारी ट्रिक्स करना बहुत पसंद था। वह हर शाम अपने स्केटबोर्ड को लेकर पार्क में जाती थी और वहां कई तरह के स्टंट्स करती थी। सोनम के स्टंट्स देखकर पार्क में आने वाले सभी लोग हैरान हो जाते थे और उसकी प्रशंसा करते थे। एक दिन सोनम पार्क में स्टंट्स कर रही थी कि उसे एक छोटा सा बच्चा स्केटबोर्ड सीखने की इच्छा से देख रहा था। सोनम ने बच्चे की इच्छा को समझा और उसने उसे स्केटबोर्ड सीखने में मदद करने का फैसला किया। सोनम ने बच्चे को बुनियादी स्टंट्स सिखाए और उसे प्रेरित किया कि वह कभी हार न माने। कुछ दिनों बाद बच्चा भी कई तरह के स्टंट्स करने लग गया। सोनम को बच्चे की मदद करके बहुत खुशी हुई। उसने सीख लिया कि दूसरों की मदद करना कितना अच्छा है। सोनम आगे भी पार्क में जाकर स्केटबोर्डिंग करती रही और नए दोस्त बनाती रही। वह सभी को यह सिखाती थी कि हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए और हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। एक बार की बात है, एक बड़े से जंगल में एक छोटी सी लड़की रहती थी। लड़की का नाम रिया था। रिया बहुत ही प्रतिभाशाली गिटार वादक थी। वह हर दिन जंगल में जाकर अपने गिटार पर खूबसूरत धुनें बजाती थी। जंगल के सभी जानवर रिया के गिटार की धुन से बहुत खुश होते थे। वे हर शाम रिया के गिटार की धुन सुनने के लिए जंगल में इकट्ठा हो जाते थे। एक दिन रिया जंगल में गिटार बजा रही थी कि उसे एक बड़ा सा सांप दिखाई दिया। सांप बहुत गुस्से में था और वह रिया पर हमला करने के लिए तैयार था। रिया बहुत डर गई थी, लेकिन उसने अपना आपा नहीं खोया। उसने अपने गिटार को और जोर से बजाना शुरू कर दिया। सांप रिया के गिटार की खूबसूरत धुन से बहुत प्रभावित हुआ और वह शांत हो गया। रिया ने सीख लिया कि संगीत की शक्ति बहुत होती है और यह किसी भी परिस्थिति में हमारी मदद कर सकती है। रिया आगे भी जंगल में जाकर अपने गिटार पर खूबसूरत धुनें बजाती रही और जंगल के सभी जानवरों का मनोरंजन करती रही। एक बड़े से फूलों के बगीचे में एक मेहनती मधुमक्खी रहती थी। मधुमक्खी का नाम मीठा था। मीठा को हर दिन फूलों से रस चूसना और शहद बनाना बहुत पसंद था। मीठा का अपना एक छोटा सा शहद का घड़ा था जिसमें वह अपना सारा शहद जमा करती थी। एक दिन मीठा फूलों से रस चूसकर अपने शहद के घड़े में लौट रही थी कि उसे एक बड़ा सा मकड़ी का जाला दिखाई दिया। मकड़ी का जाला बहुत चिपचिपा था और मीठा उसमें फंस गई। मीठा बहुत डर गई और उसने मदद के लिए पुकारना शुरू कर दिया। मीठा की आवाज सुनकर बगीचे के अन्य जानवर उसकी मदद करने के लिए आ गए। उन्होंने मिलकर मकड़ी के जाले को तोड़ दिया और मीठा को छुड़ा लिया। मीठा बहुत खुश हुई और उसने सभी जानवरों को धन्यवाद दिया। मीठा ने सीख लिया कि हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए और मुसीबत में फंसने पर दूसरों की मदद लेनी चाहिए। मीठा आगे भी हर दिन मेहनत से शहद बनाती रही और अपने दोस्तों के साथ खुशहाल जीवन जीती रही।